दोस्तों WhatsApp का इस्तेमाल तो हम सभी लोग करते हैं। फाइनली आज मैं आपको WhatsApp की वह ट्रिक बताने वाला हूं जिसका इंतजार हम सभी को है। दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपको जो ट्रिक बताने वाला हूं इसे यदि आप सीख लेते हैं तो उसके बाद आप WhatsApp पर बिना ऑनलाइन आए किसी के साथ भी चैटिंग कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहां पर आप देख सकते हैं, अभी यहां पर जो है मैं यहां पर चैटिंग कर रहा हूं तो यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर ऑनलाइन बता रहा है, क्योंकि दोस्तों मैं इस मोबाइल के अंदर ऑनलाइन हूं तभी यहां पर ऑनलाइन बता रहा है। लेकिन जो ट्रिक मैं आपको यहां पर बताने वाला हूं, इस ट्रिक को यदि आप सीख लोगे तो उसके बाद आप अपने WhatsApp के अंदर ऑनलाइन रहोगे तब भी आपके फ्रेंड को यही लगेगा कि आप ऑफलाइन हो। दोस्तों इतना ही नहीं, अगर आपका कोई फ्रेंड आपको WhatsApp पर मैसेज करेगा तो आप उसके मैसेज को पढ़ लोगे तब भी आपका जो लास्ट सीन है वो चेंज नहीं होगा, यानी कि आपके फ्रेंड को पता नहीं चलेगा कि आप उसके मैसेजेस को पढ़ लिए हैं। तो बहुत ही कमाल का ट्रिक है दोस्तों, अगर आप WhatsApp पर ऑनलाइन होते हुए भी ऑफलाइन शो कराना चाहते हैं, यानी कि आप WhatsApp पर ऑफलाइन चैटिंग करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखना। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको एक काम करना होगा, अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा इस लाइक के बटन पर क्लिक करके। उसके बाद दोस्तों नीचे आपको रेड कलर का सब्सक्राइब बटन देखने को मिलेगा, इस पे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही साथ इस घंटे वाले ऑप्शन पे क्लिक करके ऑल पे सेलेक्ट कर देना। नीचे आकर आपको एक कॉमेंट करना है, यहां पर आपको लिखना है नाइस वीडियो। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि दोस्तों आप अभी देख सकते हैं टाइम हो रहा है छह बजकर उनचास मिनट और मैं इस मोबाइल के WhatsApp से ऑफलाइन हूं। छह बजकर पैंतालीस मिनट में आप यहां पर लास्ट सीन देख रहे हैं। तो यहां पर मैं जो है इस मोबाइल से इस मोबाइल के WhatsApp पर मैसेज कर लेता हूं। यहां पर आप देख सकते हैं मैं काफी सारे मैसेजेस यहां पर कर रहा हूं, ठीक है। अब दोस्तों अगर मैं इस मोबाइल के WhatsApp मैसेज को पढ़ भी लूंगा तब भी जो है मेरा जो लास्ट सीन है वो चेंज नहीं होगा और यहां पर ब्लू टिक भी शो नहीं होगा। जैसा कि यहां पर मैं दिखा देता हूं आपको, यहां पर आप देख सकते हैं मैंने जो भी मैसेज किया है उन सभी मैसेज को यहां पर मैंने जो है पढ़ लिया है। और अगर मैं रिप्लाई भी करूं तो यहां पर आप खुद लाइव देख सकते हैं कि यहां पर मेरा जो लास्ट सीन है वो चेंज नहीं हो रहा है, यानी कि यहां पर यह बता रहा है कि मैं ऑनलाइन नहीं हूं। और साथ ही साथ यहां पर मैसेज मैंने जो किया था इस मोबाइल से इस मोबाइल के अंदर, उसे तो मैंने इस मोबाइल से पढ़ लिया, लेकिन यहां पर ब्लू टिक भी नहीं आया है, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप इस ट्रिक को यूज कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि कैसे आप अपने मोबाइल के अंदर इस ट्रिक को सेट करेंगे। तो दोस्तों इस ट्रिक को सेट करने के लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल के अंदर एक ऐप को डाउनलोड करना होगा, जिसका लिंक मैंने इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस लिंक पे क्लिक करके ऐप को डाउनलोड कर लेना। दोस्तों ऐप को डाउनलोड करने के बाद कुछ इस तरीके से इसे ओपन कर लेना है। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने अपने मोबाइल में इस ऐप को डाउनलोड करने के बाद ओपन कर लिया है। अब दोस्तों यहां पर आपको काफी सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। यहां पर आप देख सकते हैं एक ऑप्शन है बबल चैट नाम से, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही आप इस ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो उसके बाद यहां पर आपको अलाउ का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको वाह प्रो नाम से जो ऑप्शन है इसे आपको यहाँ पर ऑन करना होगा। उसके बाद फिर से आपको अलाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको दूसरा परमिशन देना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं इसे भी दे देता हूं। तो इस तरीके से आपको भी ये सभी परमिशन दे देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको इनेबल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों ये जो ऐप है आपके मोबाइल के अंदर सेट हो जाएगा। अब दोस्तों अगर आपका कोई फ्रेंड आपको WhatsApp पर मैसेज करेगा तो यहाँ पर आपको एक बबल देखने को मिलेगा। अगर आप इस पर क्लिक करके उसके मैसेज को पढ़ते हैं तो आपके फ्रेंड को बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि आप उसके मैसेज को पढ़ लिए हैं या फिर आप उसे जो है रिप्लाई दे रहे हैं, यानी कि आपके फ्रेंड को बिल्कुल पता नहीं चलेगा कि आप WhatsApp पर ऑनलाइन हैं। दोस्तों बहुत ही कमाल का ट्रिक है, आप इस तरीके से जो है WhatsApp पर बिना ऑनलाइन आए किसी के साथ भी चैटिंग कर सकते हैं, जैसे कि यहां पर मैंने आपको लाइव सब कुछ दिखा दिया है। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।